तुम फिर से आगए अंजली क्या चाहिए तुम्हारी वज़े से कितनी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं क्या जवाब दूंगी मैं सबको सोचा है कहा था ना मुझे होस्पिटल ड्रॉप करके तुम चले जाना और क्या क्या तुमने ऊपर आ गया दादी और अनु से मिल लिए मैंने फिर कहा तुम्हें घर जान है मैंने ही ना कर दी होगी तुम्हें पांच साल तक शादी नहीं करनी है ना तो फिर कॉम्प्लिकेट क्यूं कर रहे हो वुद मॉर्निंग बेटा अरे कितने बज़ गए एक मिनट रुकिए आ है अरे बेटा गिर गया तो क्या हुआ मैं घर जाकर और ले आती हूं इच्छी अजली डूंट टाच मी तुम सारे मर्द बरोसा तोड़कर अकेला छोड़कर हमेशा के लिए चले जाते हो पापा मामा सब के सब इसलिए मैं तुम्हें बार बार जाने को कह रही हूं अर्जु अर्जुन को अब मैं यहां से जाओ या रुकू तुम्हें तुम्हें बार बार वापस आजाता हूं और तुम्हें डर लग रहा है कि कहीं तुम्हें मुझसे प्यार ना हो जाए तो अर्जु अर्जुली मुझसे आजुली अर्जुली अर्जुन को को नहीं जाओंगा अब समझ में आ गया तुम्हारी शब्द नहीं कि तुम्हारी आँखे सच कहती है कि मेरी आँखों में देख कर जाने को कहो चला जाओंगा कि लुक इत्मी अंजली कि अंजली आँखे सच कहती है कि अंजली आँखे सच कहती है अर्जुन कल सुबह उड़कर तुम अपना फैसला पदल तो नहीं लोगे ना ये तु नहीं सोचोगे कि तुमने गल्ती कर दी है कि अगर ऐसा कुछ भी है तो अभी पता दो अर्जुन मैं परदाश नहीं कर पाऊंगे क्या तुम मुझसे शादी करोगे तो फिर चलो लेट्स को चलो वाट शादी करने हां अंजली मैं सीरियसली कह रहा हूं मेरी इच्छा है कि हम जिन्दगी भर साथ रहे और हमारे पेरेंस भी तो यहीं चाहते हैं न हम बस थोड़ी जल्दी शादी कर रहे हैं इतना ही वाट भागल हो क्या यह क्या बगवास कर रहे हो लाइफ में पहली बार कुछ सही कर रहा हूं जरा सोच कर देखो अगर शादी का मुहरत पांच महीने बात का मिला तो तुम्हारी माँ दिन राज शादी के टेंशन में रहेंगी लेकिन उनके डिस्चार्ज होने से पहले अगर हमारी शादी हो चुकी हो तो वो कितना खोश होकर रहेंगे और कोई खर्चा भी नहीं होगा सब कुछ डिसाइड हो चुका है तो अब देर किस बात के आज ही शादी हो गए तो हम एक दूसरे के साथ रह भी सकते हैं वाट आउटस्टैंडिंग प्लान है मैं जाकर गाड़ी निकाल रहा हूं चल्दी आना एक क्या शिट वाट यू दूइंग मान कितना घटिया शॉट था वन मोर वाट देहल मैं हिट द बॉल अप फिर वही गलती की बॉल में हमां कम है क्या खुद को फेडरर का फैन बुलाता है जब फिर से ट्राइ करते हैं फोकस डामिट देखा आपने वो जो पागलों की तरह चिला वह मैं हूं अर्जुन कर दो कि सलमान का फैन और हनुमान जी का भगत अब वेट रेड़ी अभी होगा भी होगा वी होते शट पटेगा तो है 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 हनुमान जी आप किसी भी तरह इसका ब्रेंवाश कर दीजिए और इसे शादी के लिए राजी करवाइए क्योंकि इसी साल मुझे इसकी शादी करवानी है कि मान जी मां तो हर दिन एक नए भगवान की पूजा करती है पर मैं वैसा नहीं हूं आपका लॉयल भक्त हूं सिर्फ आप ही के पास आता हूं आप भी किसी भी तरह मेरी मां का ब्रेंवाश कर दीजिए पांच साल तक इने शादी का नाम मत लेने दीजिए मैं भी सल्मात के जैसा जिन्देगी भर कुवाना रह सकता तो कितना अच्छा होता ना कोई प्रेशर नहीं कोई कमिट्मेंट्मेंस नहीं बिना कॉम्प्लिकेशन्स के लाइफ में खुशियां भर जाती लेकिन ऐसा नहीं हो गया कोई होने भी नहीं देगा tetap ये रहा गाःच्छ blade ज्याहि रहा रहा है ये रहा है अर्जोन ए रहा ए रहा ह्यों अर्जुन तुम शादी क्यों नहीं कर लेते पापा एक बात बताईए आपने शादी क्यों किये थे उस वक्त मैं लगबग 26 साल का था मैंने तुमारी मा के फोटो देखी क्या अच्छी फोटो थी मैंने देखते ही यहां कर दी लगी तुमारी माने भी हां कर दी और हमारी शादी होगी है ना मा सिर्फ सुंदर ही नहीं है बलकि मन से भी अच्छी हो और उन जैसी वाइफ आपक कम से कम पांच साल तक शादी नहीं करने वाला एंड ओफ टॉपिक आपको क्या लगता है शादी करने का प्रेशर सिर्फ माबाप ही डालते हैं नहीं पूरा ब्रह्मान प्रेशर डालता है सब लोग टॉर्चर करते हैं आपके फ्रेंज भी एए तिरह तो नसीबी खराब है वहाँ देख हर ग्रुप में दो तीन लड़कियां है कोई अपनी गर्फिंड के साथ है और कोई अपनी वाइफ के साथ है और तू इतना बड़ा लुक्खा है साड़े नाइट के दारू भी मेरे साथ पी रहा है एक तो तो तेरे साथ दारू पीने आओ उपर से तेरी बात हाँ बाते सुननी पड़ेंगी हमारे ग्रुप में एक लड़की होती तो कितना मज़ा आता पर तू नहीं समझेगा लड़की कहां से पैदा करू शादी कर ले ना शादी कर ले यार तू शादी करेगा तो मेरा कितना फायदा होगा सोचा है मुझे एक अच्छी दोस्त मिलेगी कुछ पर्सनल बाते होती है जो मैं तुझे नहीं बता सकता मतलब बताओं अभी तो तू समझेगा नहीं मैं तो खुझ शादी कर ले ना गधे चार साल पहले माबब शादी करवा रहे थे ता मैंने कहा इतनी जल्दी क्या है और आप कहते हैं इतनी देर हो गई करके भी क्या करोगे अब यह सब तो मेरी प्रॉब्लम है तू नहीं समझेगा जिस दिन से 25 साल का हुआ उन जहां जाता हूं जिस से मिलता हूं सबके पास बात करनेगा एक ही टॉपिक है शादी कप करेगा शादी कप करेगा शादी कप करेगा बाई जाव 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 मेरी लाइफ, मेरी शादी, करनी होवे करूंगा, नहीं करनी होवे नहीं करूंगा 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 यहां मा, बॉस के साथ मीटिंग है, आप रुट जानती हो, इतनी जल्दी थी तो टाइम पर उच जाता अब कोहाँ कि ब्रेफिस्स के लीवी टाइम नहीं है, इसलिए मैंने सान्विच पैक कर दिया है, कार में खा लेना और जीनियस मा अर्जुन बोलो मा वो मुझे तुझसे कुछ जरूरी बात करनी है बोलो नहीं नहीं तू आफिस जाना मैं फोन करके बात कर लोगी फोन क्यों आफिस में चिलानी बाऊंगा इसलिए जो बात करनी अभी करो नहीं नहीं बेटा बॉस के साथ मीट्री है ना जा जा जल्दी जा तुलेज हो जाएगा तुम्हें देख लूंगा मा यह मुझसे पढ़ जाएगी एक बार ट्राइ करता हूं हाइग आप कि अधिर कब तक हम दोने दूसरे को ऑफिस में इस तरह गूरते रहेंगे हां जब से तुम्हें कमपनी जोइन की है हमने बेशक कभी एक दूसरे से बात ना कियो लेकिन पता है हमारी आखे रोज लिफ्ट में एक दूसरे से बात करती हैं जैसे बहू बली में वो विलन किली किली भाशा में बूलता था ना वैसे ही, यह थोड़ी अजीव लाइन हो गई है, मस्ते मस्ते, टेंशन मतलो, तुम्हारी आखें मुझे बता चुकी है, कि तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है, अब बस जुबान तक लाने की देरी है, फिर मैं तुम्हारे पे यूर्स लविंगली, यूर्स, सुजीत, लुक्स गूद, अरे तु कहां है, बहुत तरी वेट कर रही है, थेक है, जल्दिया, बाई, सेंट, कि अग्यात, सुजीत, मैंने तुम्हे का पैर से लिफ और देखा, कि तुम्हारे खिलाफ औरू कंप्लें करूंगी, वो दर्यूद, शिट, जशीत! आविभी हा नो इट नो दो फॉर आजना को जा झाल आज नो आज दो एक आज बरत के फिर आजय को पूरियरा कोई तो सबसे कहरीति कि इस ओफिसी जैंडल मेरी बात सुनो आज तुम्रें जैंडल में नहीं गरुदि है तुम्हें नहीं अएटीक है पर गुप में चला गया मतलब तुम्हारा दिमाग हराब है क्या इतना घटिया इमेल दो लड़कियों की मां हो मैं शादी हो गया उनकी शड़ाप शिंग्लिस वह क्या था ब्रो तुम्हारा मेल पढ़कर शौक हो गया मैं मैंने तुमसे कभी यह एक्सपेक्ट नहीं किया था और सडली जब वो मेल आया पहले तो मैं कुछ समझा ही नहीं है कर चलो ठीक है मुझे दो दिन का टाइम दो मैं सोचके बताता हूं कमीने इमेल में हरस्मेंट करते हो फाल्तु इंसान बाहु बली किली किली भाष्य है ची लाइम पो अच्छी थी वस्टे मेना तुम्हें मां डालूगी अभर वस्यों लाइम यहां बटकर वेशन किताब पढ़ रहा देखो तुम जैसे लड़कों की वज़े से यह लड़क अगर तुने उस यह मेल का नाम भी लिया ना अच्छा अरे बॉस कबसे बुला रही है जा जाके मिल हां बस एक मील चेक करके जाता है अरे मेल को छोड़ना जा जा जाके मिल किया पहले अरे जा बॉस कबसे बेट कर रही है बहार में गया मेल मैं या कमर्जु अरजन तुम काम करो कल तुम्हें ओफिस आने की जरूरत नहीं है तुम डारेक लिए क्लाइंट के ओफिस चले जाना कल दस बजे की मीटिंग है प्रेजन्टेशन के समय तुम्हारा ये फोन बजना नहीं चाहिए लो नो नो प्रेजन्टेशन बहुत ही अच्छा होना चाहिए अर्जुल आज स्विच इट ओफ ठीक है चलो काम पर लग जाओ और कल प्लीज रेट मतारा या महाम क्या बुली वह वह था फोन स्विच ओन करते ही कॉल आगया क्या हो गया मौम को मुझसे कुछ इंपॉर्टन बात करनी है बहुत से बात करते समय भी दो बार फोना है इंपॉर्टन मैटर क्या है मैं अच्छी तरह जानता हूं इधर नहीं काफिटेरे में बैटकर उनसे बात करता हूं आराम से चिला पाऊंगा बैस्त है चल हां बेटा तुम बजीत है किया ओके मैं बस पांच मिनटी लूँगी मैं तुम्हें गुद न्यूस देना चाहती थी तुम ध्यान से सुनो हां शाथ रहना और टेंशन मत लेना गुद न्यूस है तो मैं टेंशन क्यों लूँगा जल्दी न्यूस बताओ मुझे कैसे रिया करना मैं देख लूँगा कुछ कहास नहीं बेटा वो आज शाम को ना एक लड़की के साथ मीटीं फिक्स की है तुम्हें आना है और लड़की से मिलना है बस इतना ही आई न्यूट मां मैं नहीं आओंगा क्यों नहीं आएगा तरे लिए कितनी मुश्किल से मैंने अच्छी घटी है एक्सपीरियंस इस जिसके भी घर जाओ पूरा खांदान ऐसे घुरता है जैसे में कोई चोर हूँ फिर अचाना के एक लड़की कॉफी लेके अंदर आती है फिर सब लोग हमारी पीछे पढ़ जाते हैं कि 10 मिनिट टेरस पे अकेले बिताने जाओ हम 10 मिनिट एक द कुवारा रह गया तो मेरे जाने के बाद तेरा ध्यान कौन रखीगा बेटा तुम बिलकुल चिंता मत करो मा मुझे इतना टॉर्चर करोगी तो तुमसे पहले मैं ही चला जाओंगा और मैंने कब का मैं शादी नहीं करूंगा मैं बस पांच साल तक ये बात नहीं करना चाह ये बिलकुल परफेक्ट है तेरी लाइफ सेट हो जाएगी मॉम लड़की चाहे जितने भी अच्छे क्यूं नहों मेरा जवाब ना ही होगा ए सुन इतना ओव अच्छा नहीं है हां उस लड़की के बारे में तू कुछ नहीं जानता तस हजार रुपए की शर्ट लगाती ह हुए आएगा और मेरे पेर पकड़कर जित करेगा कि मा मुझे इसी से शादी करनी है लग गई शर्ट उस लड़की को में पांच मिनिट के अंदर रिज्ट कर दूँगा लगी शर्ट ठीक है बाई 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 कि हरे इस ने तो मुझे पहर से फांसा लिया या कि टैरेस पर चलते हैं इदर मेरा दम घुट रहा है ठीक है मैं संबसा लेकर आता हूं तुझे चाहिए नहीं चाहिए तो बाद में मेरी प्लेट से नहीं खाईगा ना यह नहीं चाहिए बोला ना ओके-ओके-ओके-अलो सब एक प्लेट समुशा देना कॉन समुशा है अलो बोलती है यह लड़की इतनी अच्छी है कि इससे अच्छी लड़की मुझे मिल ही नहीं सकती हंड्रेट परसंड में हां बोलने वाला हूं सब्सक्राइब कि अच्छी मिलती है मस्त लाइफ है लेकिन तेरी लाइफ कितनी बोरिंग है यार तेरा ब्रेक अप वे भी पांच नहीं छे साल हो चुके है राइट और तब से तेरी कोई गल्फिंड भी नहीं है और होने के चांस भी कम लग रहे हैं तेदी प्रॉब्लम क्या यार शादी कर ले ना चुप-चाप तेरा दिमाग खराब तो नहीं है तुमेरी माह से बत्तर है या लाइफ बोरिंग है तो मैं शादी कर लूँ क्या इस वजह से शादी करने से तो अच्छा है कि मैं कुमारा और जिन्दगी में मेरे कुछ गोल्स है मैं मैं विश लिस्ट मेरे सब अर्मान पूरे करने के बाद ही मैं शादी के बार में सोचूंगा है गोल्स चल बता तिरे अर्मानों के लिस्ट बता मुझे मेरे लाइफ का सबसे बड़ा सपना तुझे बताया तो था मुझे एक हाइन स्पोर्ट्स कार खरीदनी है उसके लिए मैं अल्रेडी बारा लाग रुपए सेव कर चुका हूँ और आठ लाग फिर डाउन पेमेंट और बाकी अमाउंट लोन पर ओके तो अगर मेरी शादी हो गई तो हातो मेरी वाइफ तो प्र भी मान जाएगी लेकिन मेरे महान पेरेंस उसके पेरेंस अब कहेंगे कि ये क्या किया तुम्ने तुम्हारी शादी हो चुकी है तुम्हारी शादी हूट greatness में investments कर सकते थे और फिर वही पैसा तुम्हारे बच्चों की higher education के लिए काम आ सकता था my foot क्या बखवास है ये तो एक goal है ठीक है next goal क्या है life make Europe trip माननी है यार around one month to 40 days आराम से योरप का हर कोना घूमना है enjoy करना चाहता हूं और अकेले जाओंगा अगर शादी के बाद योरोप गया तो मेरे जैसा बड़ा गदा कोई नहीं होगा वहां योरोप में Spanish और जालियन लड़कियों को देखा है तुना यूशूर की और ऑप्शिंस ओपन मान तो यह रहिसू की तरह सोचना बंद करो थोड़ा ओकात में आजा भाई असली दुनिया ऐसे नहीं चलती है आज के समय में अरेंज्ड मैरेज करने वालों को भी लड़की मिलना मुश्किल हो गया है और अगर कोई मिल गई तो चुप चाप शादी कर लेनी चाहिए यह कोई गोल्स होते हैं क्या ठीक है ओके हर आदमी के अपने गोल्स होते हैं मैं समझता हूं लेकिन याद रखना तेरी मां बहुत अब लड़की तो पहले हां बोले क्या सुन यह शादी के लिए लड़कियों से मिलना मेरे बस की बात नहीं है तू भी साथ चलना मौरल सपोर्ट है मैं हूं हो के लेकिन शर्थ पर चलूंगा तूने ना बोला तू लड़की मेरी अरे मैं तो ना ही करने वाला हूं और तो और मैं तेरी सेटिंग भी करवा दूगा चला जा डण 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 सर लिफ्ट आउट आफ ओडर है आपको सीडियों से जाना पड़ेगा लिफ्ट आउट आउट आफ ओड़र है 14 फ्लोर्स हर फ्लोर पर 20 स्टेप्स होंगे टोटल 280 स्टेप्स मैं यह आराम से कर सकता हूं मुझे देखकर शायद इसा ना लगे सो बॉड़ी को पता ही न चले मुझे इतनी तेज भागना होगा तो ने उसेन बॉल्ड का नाम तो सुना ही होगा इससे पहले कि मेरी बॉड़ी को पता चले कि मैं इतनी मेहनद करने वाला हूं मैं 14 फ्लोर तक पहुँच भी जाऊंगा I'm on it I hope you catch up कि उसे बॉल को अस्तमा हो गया क्या कौन से फ्लोर पर है सिक्स्थ फ्लोर अम लग चड़ रहे हैं या उतर रहे हैं समझ नहीं आरा कि अ कि अ जब आए सुझीत सुझीत ऊट यार उड़े में कि दूदवाला गया क्या अबे कौन सा दूदवाला यार हरे कि दूदवाला गया हुआ सुन मैं अपनी मां से बात करना चाहता हूँ प्लीज अभुआ अधर कैचप कहाँ मां आपने तो कहा था आज मुझे किसी लड़की को मिलने जाए मेरी ना के अगे डर से कहीं अपने प्रोग्रम तो कैंशलनी कर त्या वेरी गुद डिसिजिएन I'm proud of you Arjun मैं तुम्हें एक बार बताना भूल ही गई सब शांती से सुनना ओके क्या लो अर्जुन सुनो यह मेरा आइडिया नहीं है और एक सचा यह है कि इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है कैसा आइडिया आप क्या बोल रहे हो अचली तुने जो कहा था बिल्कुल सही था हम लड़की को देखने उसके घर जाते हैं फिर सब लोग दुझे घूरते हैं फिर लड़की आती है सब को कॉफी देती है तुम तुनों टैरेश चाते हो फिर दस मिनिट बात करते हो और तुम्हें रिसाइब में उसी वात करना होता है यह कितना गलत तरीका है ना बिटा इसे लिए मैंने एक डिसिजन लिया है वो क्या मैं मैं लड़की की फैमली से बात कर चुकी हूं उन्हें कोई अतराज नहीं है उन्हें किस चीज से अतराज नहीं है वो लड़की लड़की जो है ना वो हमारे घर आएगी तो तुम शांती से बैठकर काम ली उसे बात कर ल पर है मां और वो और वो लड़की भी इस पागलपन में शामिल हो गई और उसकी फैमली में कोई संसकार है यह नहीं है आप आसे परिवार से रिष्टा जोड़नी की बात कर रही हो जो अपनी बेटी को अकेला मुझसे मिलने के लिए भीज रहे है आज तेल लेने गया आपके करवाना है ना आजकल के लड़के यह सब काम अच्छे से कर लेते हैं तू क्या टेंशन ले रहा है अरेंज मैनेज को अपन दिमाग से बिलकुल निकाल दे डेट डेट मैं अभी यहां से जा रहा हूं मुझे किसी डेट पर नहीं जाना है मेरे जैसी ब्रॉड माइंड और अब बहुत नसीब वालों को मिलती है वह वाट इस दिस किससे बात कर रहा है यह यह बोलना मत कर रहा कौन है वहां पर सुझीत जरह फोन दे उसे क्यों दू उसे फोन दे तू आ कि अब तू आ किया कर रहा है हां अब तू आ कि अब तू आ कि यह ब्लेड कैसा है एंपाइ एंपाइ तू जह है तरी माने अपना आ खातरा रूप दिखा ही यह नहीं यह हां को मेरे साधी को नहीं होने थेगी यह मैं जा प्रार्रिटीज दी रूख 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 शिट अए अश्न 2 अजभ प्लूख एड़ूख प्लूख ये नया शर्ट पहन लेना बेबी, मॉम, स्माइली फेस, बार में जाओ सब जीन्स तक नहीं पहनूगा, शॉर्ट सी सही है विदान्यूule झाओ जोगे तक सबेशा है हाँ अंटी I think he has opened the door okay अंटी बाइ hello SHIT मा ने मेरा दिमाग खराब करक दिया these people I tell you, they've ruined my life I'm sorry, they are okay okay no problem hi I'm Arjun hi जितनी इंड्रॉक्शन की जरूरती उसे ज्यादा ही दे चुके हो oh तो तुमने ओल्रेडी इस बात का मजाग बनाना शुरू कर दिया okay I'm sorry I'm Anjali and इस टॉपिक पर में दुबारा बात नहीं करूंगी okay uh can I come in yeah yeah sure come in please sit please sit I'm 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 not really sure okay Arjun can I have some water please yeah yeah sure Anjali को pineapple juice बहुत पसंद है मैंने बनाया है पानी मांगे तो उसे दे देना heart smiley तो देखो जरा मेरा बस चले तो जहर दे तू thank you अजली I'll come to the point कैसे कहूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है पिए so honestly तुम्हें बता देता हूं मेरे mom dad ने तुम्हें यहां बुला कर तुम्हारा time waste किया है and I'm really sorry और मुझे शादी करने में विलाल कोई interest नहीं है कम से कम पांच साल तक मैं शादी नहीं करना चाहता है it has nothing to do with you really मुझे शादी नहीं करनी है what do you mean you hurt me तो यह बात उमने घर पे पहली क्यों नहीं बोली मजा करे हो क्या Anjali मैंने mom को कई बार मना किया लेकिन वो सुनती नहीं है यार what do I do are you 10 years old नहीं कह सकते अपनी मा को ढंग से मना नहीं सकते क्या मुझे यहां बुला कर time waste कर दिया मुझे और कोई काम नहीं Anjaliya I'm really sorry लेकिन इसमें मेरी कोई गलती नहीं है बहुत और आओ माने मेरी नहीं सुनी इतना over yet क्यों कर रही हो over yet हां तुम्हें क्या लबता है कि इतना सज दज के किसी अंजान लड़के से मिलने जाना मेरी hobby है अपनी self-respect को गोली मार कर यह कर रही हूं My fate मेरी परिस्तती कुछ ऐसी है और अब मैं अब मैं अपनी मा को क्या जवाब दूँगी मा कुछ कर बैठी तो मुझे थोड़ा पानी चाहिए हां यह श्राइब पानी छोड़ बेटा इस पार जोसी सही रहेगा अजली तुम्हें पानापल जूस बहुत पसंद है ना बैठा हूं या नहीं घर तो मेरा ही है बैठ जाता हूं अजली डूंट माइंड बाट अरेंज मैरेज में किसी को नो बोलना तो कॉमन बात है ना एंड मैंने तो इतने डीसेंट तरीके से तुम्हें नो का साही कह रहे हो तुम और कर भी क्या सकते हो अगर मेरे घर में प्रॉब्लम नहीं होती तो मैं भी फिलाल शाली नहीं करती और लड़कों से रिजेक्ट होने की मुझे आदत हो चुकी है तो इस फाइन लेकिन क्यों तुम्हें बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की हो और यह ब्यूटिफुल तुम्हें कोई पागल ही ना बोलेगा तो दस मिनट पहले तुमने क्या किया मैं रिलाक्स अर्जुन आम जस्किरिंग अजली पहले तुम कुछ हालात की बात कर रहे थी कि तुम्हारी माँ कुछ करना बैठे कोई प्रॉब्लम है क्या आप लोग भी हैदरावाद से ही हो ना तो क्या कोई भी लड़का आपकी बेटी को ना नहीं कहेगा बहुत खुशी हुई मैं बहुत खुश हूँ और मुझे क्या चाहिए जैसे कि जाशाय का हम मंगनी कर देंगे और जल से जल से शादी भी करवा देंगे मैं तो बहुत खुश हूँ मैं सब को बता कर आती हूं इसके मामा तो इसके शादी की बाद सुनकर खुशी से बुलाना होगा हाँ डिली के सारे कजिंस को बुलाना होगा सबसे पहले मैं लेशंद लेश्प संक रंतीय सबस्थ हूं घाले राइएगा है तो फार अब संसे तयारीय है ंजत Warm मामा जी को बुलाना होगा चाचा जी भी आएंगे उनके साम भी दीता है और उनके बच्चे भी है तीन बेचे हैं उनके लिए उनके लिए एक मिरिट माँ माँ अंकल आप दरिये मत माँ इस बाइपोलार मतलब अगर वो बहुत जादा खुश्यां बहुत जादा दुखी होती है तो उन्हें दोरा पड़ता है उनकी ट्रीटमेंट चल रही है तो डूंट वरे बेटा इनका ख्याल रखना मैं हरिश के वापस आते ही फोन करवाता हूं ठेके बेटा दीदी फोन उनका फोन है ला मुझे दे सौज़ी क्या लेती हूं अगर तुम दोनों को रेटिंग दूँ तो तुम्हें मैं दस में से नौ नंबर दूँगा लेकिन उसकी फैमिली में कोई प्रॉब्लम नहीं है और तुम्हारी मा की वो जो जो नहीं प्रॉब्लम नहीं और तुम्हार जो बीमारी है न वो शायद और तुम्हारे पिताजी भी नहीं है और कोई भाई भी नहीं है अगर तुम्हारी शादी हरीश के साथ हो गई तो तुम्हारी मा की सिमेदारी भी हरीश पर आ जाएगी इसलिए हमें थोड़ा प्रैक्टिकली सोचना पड़ेगा ये शादी नह पर एक बात याद रखिए, मेरी मा और मेरी फैमिली की देखबाल कैसे करनी है, ये मैं अच्छी तरह जानती हूँ, भले ही मेरी शादी किसी से भी क्यों ना हो जाए, मैं अपनी मा का ध्यान अकेले रख सकती हूँ, मैं किसी के भरोसे अपनी जिन्दगी नहीं जी रही हूँ मैं इनकी देखबाल कर लूँगी विश्योर सॉनों वेरी हापी मैरे वाइफ वो नहीं है बिटी मा एक काफी अच्छा रिष्टा आया है बहिया तो इस बार अंजली हमें काम करते हैं जब वो लोग आएंगे ना तो मैं तेरी मा को लेकर कहीं बहार चला जाओंगा क्यों मामा कोई ज़रूरत नहीं है जो लड़का मा की हालत समझेगा मैं बस उसी से शादी करूंगी और किसी से नहीं अदर्वाइस आल नेवर भी ठूली हाभी मैं खुद ने सच बता दूंगी तुम पागल हो गई है क्या आपने बिल्कुल सही कहा है मुझे कहीं बाहर ले चाहिए यह रिष्टा मेरी वज़े से टूटना नहीं चाहिए तुम इस लड़के से मेरे बिना ही मिलोगी अशी बात नहीं है मां मुझे कहीं बाहर ले चली है तुमने डिगरी कहा से ली बेटी हां है थाइदरबाद से अंकल ओके चले अचले न इस पीन अ प्लेशर मेटिंग यह अंचली ओप वी आव ग्रेत लाइफ तोगेदर तुम्हारी मां जब भी बैंगलोगों से वापस आए हमें ज़रूर बता देना बाकी बात हम कर लेंगे चलते हैं तो हम आते हैं वाइए अंटी यह राजीव क्या हुआ तुम्हें लड़की पसंद आई यह बहुत ही प्यारी है इतना अच्छा रष्टा लाने के लिए शुक्रिया हम तुम्हारे आभारी रहेंगे बेटी इसे कहता ना पॉफट मैच आपको बताए इससे पहले अंजली के लिए जितने फी रिष्टे आये थे वह अंजली की मा की वज़े से तूट जाते थे चलो अच्छा है मैं जानती थी कि आप लोगों की सोच बहुत बड़ी है इसलिए मैंने आपको इस रिष्टे के बारे म इसा ने देखा कि नहीं कि उनका है फॉन है एलो हां बोली आंकल तुम्हारे मां बैंगलूरू से आगई बेटी या ऑंकल आ गई हैं इनफैक्ट मेरे पास ही बैठी है नुद sis नुल्ग है नाчи तो मारी मां सेच में बैंगलूूरू का ंश सभुत है या यह नहीं स्थ। अगर किसी को कोई तकलीफ होती है तो हम सब मिलकर उसके देखभाल करते हैं और राजी भी तुम्हारी मां का ठीक वैसे ही खयाल रखता हुआ हम उतने नेरो माइंड़ेड नहीं यह बेटी जितना तुमने सुचा जिस रिष्टे की शुरुआ जूर बोल कर हुई हो वो रिष्टा चाहे जितने भी कोशिश कर लो कान्याब नहीं हो सकता हमें माफ कर दिना मेटी मैं प्रात्ना करूंगे की राजीव को रिली अच्छी लड़की मिले यह मैं अपने दिल से कह रही हूँ यह फैमली डिसर्वस्टे बेस्ट आम रिली सॉरी अंकल बाई क्या हुआ बिटा कुछ नहीं मां क्या हुआ कि मेरी वज़े से एक और रिष्टा तूट किया मां यह क्या कह रही हो तुम मैं तुम से एक बात कहूं मेरी जिन्दगी बस आप लोग है और आप सब की खुशी में ही मेरी खुशी है अच्छा जॉब है अच्छी सैलरी भी है मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ करना चाहती हूँ अभी तो हमें एक गाड़ी भी लीनी है खुद का फ्लैट लीना है स ले अप साथ में खुशी से रहेंगे लाइफ में बच शाधी करना ही सब कुछ होता है क्या नहीं ना कि मां कि है कि अ कि मां प्लीज मां आज मैं मां से जो भी कहूंगी उन्हें विश्वास नहीं होगा उन्हें पस यहीं लगेगा कि उनकी वज़ा से ही रिष्टा तूट गया है पता नहीं वो पता नहीं वो कैसे रियाक्ट करेंगी सॉरी अंजली मैं मैं कुस्टे से पाकल हो रहा हूं दस पार कहा मुझे शादी नहीं करनी कल न्यूस में आएका देखना एक लड़के ने अपनी मां को मार डाला हूं आप हम सो सॉरी अंजली तुम बहुत अच्छे हो अरजुन मैंने कई तरह की लड़के देखे हैं कोई कहता है कि उन्हें सिर्फ किसी अक्टरिस की तरह लंबी लड़की चाहिए और फिर एक ने कहा कि उसे दूट जैसी गोरी चिट्टी लड़की चाहिए ये तो फिर भी ठीक था एक लड़का मुझे पिछले साल मिला था, he was the worst मैं जैसी उससे मिली उसने मुझसे हाय तक नहीं बूला, top to bottom scan किया बस और बाद में उसकी मां का फोन आया और उसने कहा कि लड़की तो अच्छी है लेकिन चेहरे पर थोड़ी दाग और दाथ थोड़ी अजीब है हम लड़किया मुबाइल फोन होती है क्या कि फीचर्स देकर पसंद करोगे और हमारे पेरेंट्स को शादी का पूरा खर्चा भी उठाना पड़ता है आज कल हर एक लड़की को कट्रीना क्याफ चाहिए लेकिन उनमें से कोई भी रणबीर नहीं दिखता लेकिन उनका तो ब्रेक अप हो गया ना कैच मैं पॉइंट अर्जुन है कि तुम वो स्कान करने वाले का नाम और पता दो दो कि मार डालूंगा उसे ओहो मेरे लिए किसी को मार कर जील जाने के लिए तयार हो लेकिन मुझसे शादी नहीं कर सकते सही बोला ना अजली अर्जुना में किडिंग रिलाक्स यह नाइस का मुझे सिर्फ पांच मिनट तो अर्जुन घर जाकर क्या बोलना है यह सोच कर ने कलते हूं यह शुर इफ यूंट माइं हम बैल्कोनी में चले मुझे थोड़ी फ्रेश एर चाहिए यह यह शुर प्लीज कानु तो बताओ अर्जुन तुम्हारी इंच मैरेज की मार्केट में कैसे टपक पड़े तुम्हारी कोई गल्फिर्ण नहीं है तुम्हार कोई बॉरिंग ताइप की हूं अर्जुन तुम्हार कोई बॉरिंग टाइप की हूं अर्जुन कॉलेज में जो फॉर्स बेंच पर बैटकर नोट्स लिखते रहते हैं बेल बच्चते ही घर चले जाते हैं और फिर घर जाकर घर में काम करते हैं क्लासमेट्स थे ना मुझे आंटी जी आंटी जी कहकर बुलाते थे तो आई नेवर हैद में बैटर हूं वैसे लड़कों में भी एक लॉजिक होता है है हाइदराबाद में हैंसम लड़कों क्या बुलाते हैं पता है क्या बुलाते हैं टूरिस्ट्स हलो ओ प्लीज आई हाई हाँ में चलती हूँ, वैसे भी काफी देर हो चुकी है, मां भी काफी टेंशन ले रहे होंगे, घर जाकर जब कहूंगे कि बात नहीं बनी तो पूछेंगे कि फेर इतनी देर क्यों लग गई तुम्हें? अजली, मैं दिल से कहा रहा हूँ, तुम्हारी मौम को कुछ नहीं होगा, और तुम्हें एक बहुत अच्छा लड़का मिलेगा, ओ, लेकिन तुम हा नहीं कहोगे, है ना? आइम जोकिंग, अर्जुन, तुम सच में बहुत भोले हो, मैं अभी एक बात दिल से कहते हूँ, यो फेरी सुईट, तुम जिस दिन शादी के लिए राजी हो जाओगे, तुम्हें जरूर एक बहुत अच्छी लड़की मिल जाएगी, ओके, बाइ, तुम्हें घर बुलाकर रिजेक्ट करने के बाद, अब तुम्हें हग भी चाहिए, इसकी कोई जरुद नहीं, हम कौन सब फिर मिलने वाले हैं? करते हम जरूर में जरूर बचली के लिएकिन के लिए करने बादे हो ज्यकतके लिए के मिल अबस्ट आपगे, तुम्हें कोईज नहीं जरूरा जरूरा रिए। करते हम जर जरूरा रिए। झाल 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 पुझे मा के पास्चान ए झाल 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 अगे अर्जन आए यू किडिंग मी वोट इवी तुम बस ऐसे ही चली जाओगी मैं और कर भी क्या सकती हूं अर्जन मैं शादी के लिए तुम से मिलने आय थी तुमने मुझे देखा उसके बाद नो का मैं वापस घर जा रहे हूं और मैं करूं भी क्या है अरे नहीं मुझे कुछ कनेक्शन फील हुआ है तुम्हें कुछ भी ऐसास नहीं हुआ सो वाट सो वाट वाट आप अए डोंग सुआ को जानना चाहिए लग में तेक यू आउट नदेटी प्लीज लंच और डिनर तुम सब जानने के बावजूत भी बच्चों जैसे भेव कर रहे है और जुन मुझे घर जाते ही येस या नू में जवाब देना है येस कहा तो हमें जिन्दगी भर साथ रहना होगा नू कहा तो ये बात यहीं खत्म हो जाएगी और फिर शायद दो तीन हफतों बाद मैं किसी और लड़के से मिलूँगे और अगर वो रिष्टा पक्का हो गया तो मुझे उसके साथ जिन्दगी बितानी होगे मा की हालत जानने के बाद भी तुम ये कह रहे हो कि टेट पर चलते हैं एक दूसरे को जानते हैं अंजली इस नौट फैर बस एक घंडा मिलने के बाद कोई शादी के लिए राजी कैसे हो सकता है आपके लिए वो अप्शन नहीं है शादी नहीं तो गुड़बाई अंजली वेट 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 जस्ट वन सेग्ड़़ए मेरी तरफ से हाँ है लेट्स केट मारेट कितने कंफ्यूस्ड हो तुम अर्चुन दस मिनिट पहले बैलकिनी में तुम मुझे अपनी गोल्स किन्वा रह थे कार लेनी है यूरो ट्रप करनी है पांच साल तक तुम्हें शादी नहीं करनी और अब तुम्हाई तरफ से हाँ है कल सुबा उड़कर कहोगे ओ शिट यह मैंने क्या कर दिया इतनी बड़ी कलती और फिर गन्फ्यूज होकर कहोगे शादी कैंसल कर देते हैं अगर घर जाकर मैं कहूंगे कि तुमने ना कह दी तो शायद मेरी माँ कुछ नहीं करेंगे लेकिन अगर आज हाँ कहकर कल ना कर दो के तो अगर अब तुम मुझ से शादी करना भी जाते हो तुम मेरी ना है तुम जैसे कन्फ्यूज क्यारेक्टर से शादी करके मैं पच्ताना नहीं जाती अंजली इस नोट फैर इस नोट फैर अंजली अंजली लिसन टू मी हां बोलो दीदी आप कहा है कितनी देर हो चुकी है क्या होँ माँ को फिर सर टैक आया है और इस बार माँ बेहोश हो गई है हमने अबलोन्स बुला ली है अब जल्दी से प्रसाध हॉस्पिटल आ जाईए हलो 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 सुनो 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 दिर्वाजा खुला है अंजली वाट हापने माँ बेहोश हो गई है शिट वे अंजली अंजली मैं गाड़ी की चापी लेकर आता हूं काकीज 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 अंजली कमाल ड्रॉप यू अरे ये पूरा रेसिडेंशल एरिया है यहां आटो या कैप कुछ नहीं मिलेगा मैं ड्रॉप कर देता हूं ठैंक सर्जुन मुझे आपकर में ड्रॉप करते ही तुम निकल जाना है नो प्रॉब्लम अब ही तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फिलाल ठीक है डॉटर चेक कर रहे हूं ओके मैं डॉटर से मिलकर आती हूं जाओ बेटी है जाओ संध्स कर दो मैं कर दो हाद मैं मैं कर दो कर दो कर दो कर दो के दो क्वाल अर्जुन दादी दादी वहाँ देखो क्या हुआ यह वही फोटो वाला लड़का है वही अर्जुन यह चड़ी में क्यों आया है लगता है इसकी तरफ से हाँ है देखो होस्पीटल तक भी आ गया इसी से पूछते चलिए हाँ हलो हाई क्यों बेटा हमें पहचाना नहीं तुम्हारी लाइफ की हिरोईन की में दादी मा हूँ और यह उसकी छोटी बेहन है आपको दिदी पसंद आई ना रिष्टा पका समझे ना यह यहां तक आया है मतलब इसकी तरफ से हाँ है अगर हाँ नहीं होती तो यहां क्यों आता है यह देखो दादी मेरे जिजाजी अर्चुन तुम अंदर क्यों आ गए जी जा जी बड़े हिक्यूट है जाकर बैढ़ाओ आपको इतनी प्रॉब्लम हो रही है आप तो अभी सिर्फ पसेसिव हो रही हैं तुम दोनों अभी जाकर वहां बैठती हो या हम यहां क्यों आएं मां का ध्यान रखने के लिए आए तुम यहां क्या कर रहे हो अर्जुन मैंने कहा था ना मुझे ड्रॉप करने के बाद तुम वापस चली जाना फिर तुम उपर क्यों आ गए अरे इतना गुस्ता क्यों हो रही हो तुम हरबड़ी में गाड़ी से उतर कर चली गई तो मैंने सोचा बाए बोलने के लिए उप पर से तुम आगए टाइम पास करने के लिए तुम्हें समझ में नहीं आला जाओ यहां से ओके ओके फाइन आम लीविंग हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 अर्चुन तुम बाहर बोले भी नहीं चलेंगे मुझे बहुत बुरा लोगा मैं तुमें ठीक से बाहर बोले भी नहीं जा सकता हूं क्या है अर्चुन वट अर्चुन वट अर्चुन वट अजली है अर्चुन कम कम लीवें से मिलने आए थी यूवर बजी ने ने कोई बात ने ड़क्टर अर्चुन मेरे होने वाले जीजा जी वहलो हलो कर देंगे बिलिंग काउंटर पर हमारा कैशिर बैठा हुआ है आप उसे जाकर मिल लीजी और जो भी डिसकाउंट होगा वो देदेगा ओके टेकर लूंगे थैंक यू दॉक्टर हमारा कैशलेस इंशॉरंस काट घर पर है मैं जाकर लेकर आते हूं तुम इसे ले जाओगी ना बिट्टा या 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 मैं लेकर जाओंगा ना चलते हैं बाई अरजन बाई गाड़ी की चापी अंजली कार इस तरफ अंजली मैं तुमें ड्रॉप कर दूंगा ना कम ना यह क्या इटम है यार थैंक्यू तक नहीं बुला बस उतर कर चली गई चलो बाथ रूम हो आता है बाथ रूम बाथ रूम बाथ रूम वहा लेफ में अंजली मैं बाथ रूम हो आता है रधिस्टाए रूम प्रॉम प्रॉम आता है रूम प्रॉम हलो, सुनो, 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 दर्वाजा कुला है कर्याजा, प्राइब का you दो, कि दो औरी, कि आपने और पार्टाब्स के अर्जिए विए प्लीज के उनकरणी बातोअ पर सुख्वा पर शोको से यही आपके हमेश्था करेस्सिंद लग्ताा के लुप्ते हैं। विए यह सुख्वेस्जेट अर्जुन प्लीज बताव मुझेश है। Arjun! Arjun! Somebody help! Help! Arjun! Arjun! Arjun, please! Somebody help! Master, help Anjali! Anjali, open the door. Anjali! Open! Damnit! Anjali! Anjali! Help! Help! Somebody help! Anjali's house is happy. Please call your police. जयाई यह अनुमान के आख जयाई कहा भाजनांग भली बजनांग धिटीच जयाए एच है किया थे प्लिजी मुझे चोड़ दो प्लीज चोड़ दो परबारो जांदी बचाओ से दोनों में से किसे बचाओं इन उसे फ़िए प्लीज प्लीज चोड़ दो की आपर दो रहाँ प्लीज छोड़ दो मुझे था हम हम इन धी लिच वाल्त विण वें जी जीव मेन थोह आग नगञान प्लीजलीन मैं तब सोगा और यहां किसी ने मैं बाजू पर हाथ रखा मुझे लगा तूम थे आर्जुट इस ओके अंचली इस ओके नो बारी अंचली आपको.. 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 वेट्जा.. इसाफ्ट.. ए.. चलोट.. हे.. हे.. पुजक में अनचली िमए। ऐसा करत तुम है अनचली क्या ऑइक ब खानला अनचली तो अनक हो य सद्वर की ऩारत Sea अंजरी तुम्हारे पडूसी होंगे मैंने उन्हें बताया था मस्पीन नेबर्स मैं देखकर आता हूं लिसन तुम्हे दर्वाजा लॉग करकी हॉल में आचा इसके बारे में बाद में सोचेंगे फिलाल दर्वाजा बंद कर दो अर्चन वॉत ते हिल स्वामे शर्णम कंप्लेंट तुने किया था क्या चोरा है था सर लेकिन वह भाग या सर अभी वहाग या इतार चोर तो बाग गया है अब उससे नहीं पकड सकते स्वामे सर क्या-kया चोरी हुआ है चेक करौ और रिपोर्ट दो रिपोर्ट की क्या हज़र होते है वो भाग चुका है चोरी भी नहीं किया उसने तो दिखने में तो मुझे थोड़ा टेड़ा लग रहा है यह अंदर ध्यान से चेक करो रहे क्या रे अंदर ब्लैक मनी है क्या इसा और कुछ नहीं टेंचन क्यों लेता है अरुआ अर्जुन अब क्या करें गे कुछ भी हो जाए कुछ माथ कहना एक दम चुन मैंने सच बता देती हूं तो सच बता देते हैं ना अर्जुन जो सषाए साले को मार डाना से न करिण समुझा नहीं है जाए लेकर पाय चाहता ता लेकर न हम आका इसने मेरे वार कि अभी उस метहा कर और वो और गया है और अब आ रहा गाए तुम जोट कियो बोल रहे हो तुमने मैंने उसे मारा था यह लिए जोट पी जोट पूल रहे हो स्वामी फोरेंसिक और अम्बूलेंस को फोन कर इन दोनों को गाड़ी में डाल रहे एक ग्लास को तेरा बाप कवर करेगा तो तुम दोनों हस्बेंड एंड वाइफ हो नहीं लववर्च हो नहीं सर शादी के लिए मुझे देखने आई थी शादी के लिए इतनी रात को गर पे और कोई भी नहीं था सर वो एक लॉंग स्टोरी है सर इससे उसका कोई लेना देना नहीं है लड़का पसंद आया अभी डिसाइड नहीं किया है सर यह बेकाल की बाते छोड़िये सर वहां क्या हुआ था मैं बताते हूं अब यह पक्का जूट बोलेगी यह मुझसे बहुत प्यार करती है सर मुझे बचाने के लिए खुद की कुर्ब अब यह बेखुद के लिए अब यह बहुत नीदारी है यह बोलो क्या हुआ था बताती हूं सर मैंने उसे सर पर और वो अब कि सर मैं कह रही थी कि अब अब है है इस डीनर के लिए बुला रही है चुपो चाह और नहीं मैं तुझे जान से माट डालूंगा तुझे डीनर पे जहा या भाण में जहा पुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अब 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 आपको किसने का वो मर गया है सार इसकी पल्स किस गदेने चेकीती सर आपके करें पर उठाकर लिया है वो तो भाग्या अब हम क्या करें सर हाँ ठीक है चल फोन रख कांस्टेबल वन नाट टू इस पागल को बाहर निकालो तू बोलता है तूने मारा यह बोलती है इसने मारा सेर्फ टेफेंस के लिए या गलती से मारा देखो जो भी है मर्डर मर्डर ही होता है देखो एक बार केस फाइल हो गया ना तो तुम जिंदगी बर कोट का चक्कर लगाएगा सर आप भी बताएए क्या करें करेक्ट तुम बताओ क्या करना चाहिए समझ गया सर समझ गया सर मेरे पास कुल मिला के बारा लाग रुपए है सारे लेकर आता हूं प्लीज चुपो जाओ अंजली तो फिर तुम देदो ना देपाओगी क्या नहीं ना अरे मैं करें भाग रहा हूं क्या बाद में लोटा देना पहले इस सेचुएशन से बाहर निकलना होगा बारा बहुत कम होने का बीस लेकर या बीस लाख सरे काम करता हूं अभी मैं आपको बारा देता हूं और फिर दो हफ्ते बाद बागी के भी दे दूंगा तो लाकर देगा उसका क्या गरेंटी आप जब चाहें मुझे अंदर डाल सकते हैं मैं आप से पंगा क्यों लोंगा अब दोनों अभी तक इधर हैं उससे कुछ नहीं हुआ अब केस में सब खतम आप लोग जाहिए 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 भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है ठीक है बारा ले किया बट वाइस एक पैसा नहीं देंगे तू जानती है न मैं कौन है तू नहीं ज दं है तो गथ करते था कामार जनिदी कहे कहा है में बात में घरता हूं अंजली वाव वेर दिड़ दार कम फ्रॉम बद अर्जुन वह आत्मी जिन्दा था इसे लिए तो हम बच्क है नहीं तो यह मुर्डर केस बन जाता तुम्हारी लाइफ स्पॉल हो जाती अर्जुन वाट वर यू थिंकिंग मैंने कुछ नहीं सोचा मेरे दिमाग में बस यहीं था कि तुम्हें सबसे निकालना है तुम्हें अक्येले नहीं छोड़ सकता था अंजली कि वाट कि तो चलो कि क्या हूँ कि यह कब होँ अई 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 जिस्ट रियलाइज तुम्हें नहीं पाओगी अभी तो एक किलो मेंटर और चलना है इनकी गाड़ी हमें छोड़ सकती है बिलकुल नहीं मैं जिंदेगी में कभी उसकी शकल नहीं देखना चाहती हूं आल मैनेज अर्जुन मैं अर्जुन अजली अचल रखे इसनी इसनी हमें अर्जुन बle dishwasher कर。 ब decomposição में आल मुत्री अफ़े पिक बेलяет ी अर्जुन कि यह रोके ना क्या हुआ अंजली आयू के वाट तुम थोड़ी थकी हुए लग रही हो नौ फाइट उम्हारे चेहरे से साफ पता चल रहा है थोड़ा रेस्ट करें आराम से आराम से आराम से आराम से तेक सम्रेस्ट वर रहें कर लो ना पर दरद हो रहा है किया ठीक हो जाएगा आपको भूख लगी होगी ना है अनु हाई दादी अर्जुन क्या हुआ एक काड लाने में इतनी देर लगती है तुम बूनों घर पर गए थे और घर पर तो कोई भी नहीं तो काहीं ऐसा तो नहीं जी आइसा कुछ भी नहीं है इसा लोंग स्टॉरी ऑात में बताता मुंझा सवाग्या दाधी को क्या होगी ए काफी देर से कुछ खाया नहीं है ना इसलिए उनके पेट में बहुत दर्ध हो रहा है ठीक है मैं खाने के लिए कुछ लेकर आता हूं अच्छा है ठीक है जूस लेकर आता हूं कहां से लाओगे मैं अल्वडी चेक कर चुकी हूं हॉस्पिडल का केफेटेरिया भी बंद चु रापर अब्र डाष थोड़ा बर्दाश्त कर लो ना फ्लीज थोड़ा पानि पिल्धी कंक गया है हाँ इधी प्लीज दोड़ा स्फियलो लोजुंग्स बेटा क्या हुआ बेटा डॉक्टर ने कहा ना मा जल्दी ठीक हो जाएंगी फिर इतनी दुखी क्यूं होती है दादी दादू के जाने के बाद आपने खुद को कैसे संभाला था मैं तूट गई थी बेटा बरदाश नहीं हुआ था मुझसे तुम्हें पता है प्यार से भी ताकतवर कुछ होता है वो है आदत था चालीस पचास साल से उनके सहत रहने की आदत थी मुझे जगड़ा करना हो या प्यार करना हो मेरे पास उनके अलावा और कोई भी नहीं था और जब अहीं इनसान आपको छोड़कर चला जाए तो सब खत्म हो जाता है मुझे ऐसी आदत नहीं डालनी है दादी 15 साल पहले मुझे पापा की आदत डल चुकी थी हाथ बगर कर स्कूल भेजना अपने हाथों से खाना खिलाना और फिर वो सबको छोड़कर चले गए कार इसकतो पालंके रिर क्यां अबह्यों क्यो करक दोगते है क्यूक प्रौचिक भ्रू तो फ्र॥ थर रव इतनी देर लगाता है कोई दरवासा खोले में भट अभी रात के 10 बज रहे हैं क्या 10 नहींयाई अभी सुभै के पाहने चार बज अ पाहने चार वज रहे हैं तेरा बडल्री मुंत है तेरे बाप का खर है क्या ये बाप dog नायग मेड beispielsweise मुझे ओर्न जुस चाहिए १ूरंगौ। फिरिज में बीयर है, मैंने ऐगाओ मुझे उर्जं़ के औरंज जुस चाहिए। आर निकल है नहीं है यार मैंने करना है मेडिकल इमर्जंसी है यार मीडिक तुम मो भी तूम मैं पो किसी के बेल या किया किया आप कुछ बेबी कहई उमेंस प्रोमी अपने ह़सुन का वेड़ का थी फिंड फ्लिस प्लीस एंड्यक एम्जनसी लच चुटी से हम चाहिए क्या मुझे शुक्त好像 जाहिए औरों दूरो Ji ससमें प्रष्लों सब्सक्राइब को और सबस्क्राइब उसमेंसे सब्सक्राइब फिर दो हुआ मैं तकी यह जो थू कुछ अछ मुद्ट देलेख लिए ति के भागवान वी देख लिए छी छाहिए mr.जैब्च नाकाव मुझे चाहिए । प्रिवेडिकल इम्रेंसी प्लीज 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 ठाइट एंडस्टाइड थाइंक यू गॉड्ट ब्लेस्ट यू क्या लेविं रूम है यार मस्त मूर बन गया यू यू अगर मेडिकल इमर्जेंसी नहीं होती तो मैं अपको कभी तंग नहीं करता है वह इतनी रात को तो बिलकुल भी नहीं सो स्वीट अफुरी अप्रे तो जूस वालों से जल्दी बना दिया मैं विल्दी नहीं करते हैं राटे हैं यू नहीं फाराइब रेविंडे भी करे वुलाती है नहां बताया उन्होंने मैं तो क्यूट है और देवे दोट माइन सर इस अमेडिकल अमजेंसी लाइफ इन डेथ मैटर अब बताओ ना मेडम मैं अपनी गंदी शकल मुझे दुपारा मत दिखाना अरे सुना मैं थोड़ी सी कन्फूजन में हूँ अगर तू मेरे साथ चलेगा तो अच्छा होगा डॉक्तर ने कहा कि कल हम मा को घर ले जा सकता हूं अभी मा की तभी पहले से बैठे है अरे अरे दादी औरेंज जूस यह कहां से लाया बिटा मैं कुछ भी कर सकता हूं दादी जूस क्या रात को सूरज भी ला सकता हूं लेकिन यह कहां से मिला और कहां से दादी इस वक्त तो फाइब स्टार होटल ही खुले रहते हैं इस अब क्या बात है यार हैना अर्जिन आहां सभी खाएब तो फाइस्टा उटल से लाया है तू आँ आँ पाइस्टा उट्ल से लाया है तू अरे यह सब छोड़ना है भूल जा थपड मैंने खाया और यहां सब की नजर में तू शारुख बनके घूम रहा है और मैं कौन हूँ चूचा अरे तू तो सल्मान है यार अबहुट तू और अबहुत है यहां जाने खालु मुट्अधर में यहां पूल पर फूरस्पेशा फूरस्शा पर डॉप्याशन समतते हैं पर बदराश्चांडू मैं कि असमें गाल कर रागलेशू वण्ट्र टान लेए जुश्वश्या तू आप लूवर शॉश्यार में तो लू वो भाई मुझसे यो लेगे जो के ना अभी दर्द नहीं हो रहा न थैंक्स फॉर एवर्यटिंग अर्जन अब तुम जा सकते हो जा सकता हूं लेकिन क्या हुआ अंजली सेड़नली मुझे जाने के लिए कह रही हो मुझे क्या हुआ मैं तो बिल्कुल नॉमूल हूँ क्या अंबलीवबल यह जिस अंबलीवबल तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है तो यू लब मी इस सवाल का जवाब नहीं है मेर पास दू यू लब मी नो अंद एग्जाक्ली माइपॉइट मुझे कुछ नहीं कहना है है तो सब खाथ है ना है कि मैं तो बस पात साल अके लिए रहना चाहता हूं लेकिन तुम तुम तो देखना तुम तो जिन्दगी भारा के लिए रह जाओगी अंजली मैं एसी ही हूं मुझे किसी से भी कौई expectations नहीं है और नाहीं डाइव किसी पर डिबेंडनेंट्प तुम तो कह रही हो ना कि तुम तो किसी से भी कोई expectations नहीं है तो पर ये क्यों सुपरब रूह अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो यू जस्ट वान लाइफ और तुम भी मेरे लिए अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो अर्जुन यू अलसो फ़ान लाइफ दीदी मामा आया है अच्छा हाँ दीदी मैंने उन्हें कॉल किया था कि शाम तक तो ठीक थी फिर अचानक आओ अब मां क्यासी है स्टेबल है मामा जी सॉरी बेटा मुंबई में बारिश होने की वज़े से मेरी फ्लाइट डिले हो गई इसलिए आने में देर हो गई नो प्रॉब्ल मामा जी मां भी ठीक है डॉक्टर बोले कर सुबार डिस्चार् और उन्हें टाइम दवाई भी दे रहे है और थोड़ा ध्यान तो रखना पड़ेगा ना इसलिए आप ही बताईए हम क्या कर सकते थे मैं चलता हूं दादी बाई क्या हो आर्जुन ये मेल में वो फोटो अर्जुन हां ये वही है हां मैं अंजली का मामा हूं मुंबई में में रहता हूं हलो तुम यहां कैसी रिष्टा पक्का हो गया क्या हूं मैं अकेले में तुमसे पांच मिनट बात करना चाहता हूं कम सब्सक्राइब कि शिगरेट हॉस्पिटल पालकनी है न वैसे काम क्या करते हो तुम आई वोर्क फूर्म कॉल्ट टेकार्ट बेसिकली भी प्रवाइब बिजनस से लूश्ट ठीक है मेरी बात सुनों अर्जुन मैं दिल से बात करूंगा इसलिए बुरा मत मानना दिल पे मत लेना तुम दुनिया के सबसे लखी लड़के हो हलाकि मैं तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानता और एक बात कहना चाहूंगा कि चाहे तुम कितने भी अच्छे लड़के हो अंजली के बारे में तुम क्या जानते हो क्या मतलब अंजली के बारे में अंजली जब बारा साल की थी उसके पिता जेकी मौत हो गई थी जिन्दगी में रिष्टों की आमियत आदमी तब समझता है जब वो अपने पिता को खो देता है अंजली को ये बात थोड़ी जल्दी समझनी पड़ी बहुत ही छोटी उम्र में तब मैं बहुत कम-कम आता था, नया-नया बिजदर शुरू किया था अंजली को साफ बोल दिया कि मैं उसकी देख भाल करने की हालत में नहीं हूँ तब उस बारा साल की लड़की ने मुझसे कहा कि हमें कुछ नहीं चाहिए, मैं होना सब समहल लोंगी और उस दिन से अपने परिवार को वो खुदी समहलने लगी स्कूल से घर आने के बाद वो छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगी और उससे जो पैसे मिलने लगे उनसे वो अपने परिवार को समहलने लगी और साथ ही खुद भी पढ़ाई की जब मेरा बिजनस सेटल हो गया तो मैं उसके पास वापस गया और कहा मेरे साथ चलो लेकिन उसने मुझसे कहा भगवान की किरपा से सब अच्छा चल रहा है और हम बहुत खुश हैं आज आपका काम अच्छा है तो आप हमें समहल सकते हैं कल अगर नहीं रहा तो हमारा बोज उठा पाएंगे इसलिए हमें आपके सहारी की आदत नहीं डालनी है और ये हम दोनों की लिए अच्छा है आप चिंता मत कीजिए मैं सब कुछ समभाल लोंगी ऐसी है हमारी अंजली पूरे परिवार की ताकत है वो चोटी सी उमर में वो समझ गई थी कि डर क्या है जिम्मेदारी क्या होती है और उसने अपनी कमजोरी किसी के सामने नहीं आने दी मामा जी डॉक्टर आई है आपके लिए वेट कर रहे हैं हाँ ठीक है चलो कर दो कर दो तुम बिल्कुल चिंता मत करो डॉक्टर हो हुश में आ गई है सबसे मिलना चाहती है चलेगा ना हाँ हाँ कोई बात नहीं आप नहीं सब्सक्राइब मैं आपको डायट चार्ट और मेडिसेंस बता दीती हूँ आप उसे फॉलो कीजीगा एक मैं ध्यान रखूंगे लता क्या हुआ उस लड़के ने चादी के लिए हां कहा तुम अभी आराम करो हम बात में बात करते हैं पहले बताई उसनी क्या कहा अरे मेरी अम्मा उसने हां कह अधि वह तो हॉस्पिटल तक भी आया है तुम्हारे लिए अनो अर्जुन को बिलाओ ओके मामा जी ूशर प्राओबाख είναι अर्जुन को अई बात मैंगे यवाए ऊदू में योदक हा अदूब्स भयआं वे freedom वी आराम है क्या हूंग हुआ है मैं प्रूह हुआ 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 है अर्चुन मैं आपको अर्चुन बुला सकती हो ना अरे आप इतना फॉर्मल क्यों हो रही है अर्चुन ही बुलाईए मैं इन से पहली बार मिल रही हो ना वो भी इस तरह है इस हालत में कोई प्रॉब्लम नहीं है अंटी अर्चुन मेरी यह हालत देखकर तुम तुम डर्ना मत अंचली की जिन्दगी में मैं बस बस एक भार हूं बटा और वो भार तुम्हारी से मितारी है ऐसा पिल्कुल मत सोचना मैं अपना ध्यान रख लूँगी कहीं दूर चली चाहूंगी तुम्हारी लाइफ स्पॉयल नहीं करोंगी तुम बस अंचली को हमेशा खुश रखना वो बहुत अच्छी लड़की है बेटा अब समझ में आया अंचली ऐसी क्यों है अब समझ में आया अंचली बिल्कुल आपके जैसी है बस दूसरों के बारे में सोचती है उसे हमेशा आपकी चिंता लगी रहती है इन फैक्ट आप तो हालत ऐसी है कि शायद वो खुद के बारे में सोचना ही भोल चुकी है जैसा कि आपने कहा आपकी अंचली वाकई बहुत अच्छी है लेकिन आपसे मिलने के बाद आहसास हुआ कि उसकी अच्छाई की वज़े आप है दरसल आज अंचली से मिलकर उससे बात करके एक बात तो साफ दिखाए देती है आप अंचली पर भार नहीं है बल्कि आप ही उसकी ताकत है आप सोजाईए तेक रेस्ट आप सोजाईए तेक रेस्ट आजाँ सब लोग बाहर चलते हैं इसे थोड़ा रेस्ट कर देते हैं आप सोजाई मैं चलता हूं बाइट अंजली कहां गई पैतानी मुझसे कुछ भी कहानी या नीचे उतर गई तुम पिर से आगे? अंजली क्या चाहिए तुम्हें तुम्हारी वज़े से कितनी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं क्या जवाब दूंगी मैं सबको सोचा है कहा था ना मुझे हॉस्पिटल ड्रॉप करके तुम चले जाना और क्या क्या तुमने उपर आ गया दादी और अनू से मिल लिए इन सबको जब पता चलेगा कि रिष्टा पक्का नहीं हुआ है तो यह सोचेंगे कि तुम्हारी तो हाँ है मैंने ही ना कर दी होगी तुम्हें पांच साल तक शादी नहीं करनी है ना तो फिर कॉम्प्लिकेट क्यूं कर रहे हो बुद मॉर्निंग बेटा अरे कितने बज़ गये एक मिनट रुकिया है अरे बेटा गिर गया तो क्या हुआ मैं घर जाकर और ले आती हूं इटिट अंजली अंजली तुम सारे मर्द बरोसा तोड़कर अकेला छोड़कर हमेशा के लिए चले जाते हो पापा मामा सब के सब इसलिए मैं तुम्हें बार बार जाने को कह रही हूं अर्जुन और तुम वापस आ जाते हो मुझे डर है कि कहीं मुझे तुमसे प्यार ना हो जाए इसी बात का मुझे डर है डोट इरिटेट में अर्जुन को इसलिए प्रॉब्लम के अंजली वापस आ जाता हूं और तुम्हें डर लग राए कि कहीं तुम्हें मुझे प्यार ना हो जाए तो अंजली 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 अर्जुन को को नहीं जाओंगा अब समझ में आ गया कि तुम्हारी शब्द नहीं कि तुम्हारी आँखे सच कहती है कि मेरी आँखों में देखकर जाने को कहो चला जाओंगा कि लुकित मी अंजली कि अजली आँखे सच कहती है कि अजली आँखे सच कहती है अर्जुन कल सुबह उटकर तुम अपना फैसला पदल तो नहीं लोगे ना यह तो नहीं सोचोगे कि तुमने गल्ती कर दिया है अगर ऐसा कुछ भी है तो अभी बता दो अर्जुन मैं परदाश नहीं कर पाऊंगे क्या तुम मुझसे शादी करोगी तो फिर चलो लेट्स को चलो वाट शादी करने हां अंजली मैं सीरियसली कह रहा हूं मेरी इच्छा है कि हम जिन्दगी भर साथ रहें और हमारे पेरेंस भी तो यहीं चाहते हैं न हम बस थोड़ी जल्दी शादी कर रहें इतना ही वाट भागल हो क्या यह क्या बगवास कर रहे हो लाइफ में पहली बार कुछ सही कर रहा जरा सोच कर देखो अगर शादी का मुहुरत पांच महीने बात का मिला तो तुम्हारी मां दिन राज शादी के टेंशन में रहेंगी लेकिन उनके डिस्चार्ज होने से पहले अगर हमारी शादी हो चुकी हो तो कितना खोश हो जाएंगी सोचो एकदम निश्चिंत होकर र अरजुन अर्जुन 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 स्टोशनस को चिंच आगा पर थेखंवरी में otherwise अर्जुन अर्जुन器 अर्जुन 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 इस Being aघ् предлагे हर चले половऔ प्लीज टॉप ओ अर्जुन का रोको प्लीज हम बहुत बड़ी गलती कर रहें अर्जुन तुम्हारा ना मनजली है सो ए मेरा ना मारजुन है सो ए तो शादी के बाग क्या बच्छों का नाम भी ए से स्टार्ट होगा नहीं लड़का हुआ तो नाम रणबीर होगा तो तुम अर्णबीर की फान हो वो तो मुझे भी पसंद है यप अर्जुन तुम्हारा फेवरेट हीरो कॉन है मुझे यह तक नहीं पता मैं तुम्हारे वार में कुछ नहीं जानती हो मैं से किसे शादी कर रहे हैं अर्जुन प्लीज स्टॉप दो कार प्लीज देखो अंजली जिस दड़की ने मुझे बिना पैंड के देख लिया मैं तो कंफर्म बस उसी से शाधी करूँ गां पहली ब्रेक अप करके चली गई और दूसरी लड़की तुम है शादी तो तुमसे ही करूँए मतलब उस लड़की ने भी तुम्हे बिना पैंड के देख था यानिके तुम द अब भी कोई एक्सपीरियंस लड़की चाहिए थी, मैं अजस्ट कर रहा हूं ना, तुम भी कर रहा हूं यूचीपो अरे, अलेस्ट लेट में ड्राइव, अंजली, तर्स्ट्राफिक है, जा कर रहा हूं साथ आपने शादी कर ली, ए मनी, तरह फोंदे हामानी, बोलो हाई मा अर्चुन, कहां पर है तू, मैं तब मा डालूगी तुझे, मैंने तुझे लड़की से मिलने कहा था, और तु घर छोड़कर भाग गया तुम्हारा फोन यहां घर पर बज रहा है, अंजली का फोन स्विश्ट रॉफ है, उसके घर पर फोन किया तो किसी ने उठाया ही नहीं, यू रस्पॉंसिबल इडियोट, उन्हें क्या जवाब दूँगी मैं अब, मेरी क्या इसत रह जाएगी उनके सामने, तिस तू मच, अब ही आती हो, आज तो इसकी खाल धिर दूँगी मैं, ना किया कम कर रखाय मेरी, हाई मा, आप शर जीत गई मा, मैंने एंजली से शादी कर ली, नर्स, यहाँ जो पेशेट अकल से डिस्चार्ज कर दिया था ना, तो मेरी यह कौन है, नहीं पता, तुम लोग कितने रिस्पॉंसिबल हो गयो, जा कर देखो उसे क्या हुआ है, तुम्हें एडमिट क्यों किया है, तुम्हें डारिया हुआ है ना, यहाँ आरे, के सरिया तानम, के सरिया तानम, के सरिया तानम, रारुर मेरी, सबस्क्राइब हुआ हो दो अब दो क्यों जुआ है